हेलो फ्रेंज विल्कम टु माई चैनल कृष्णा प्यारे मैं आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए एक नए डिजाइन लेकिन उससे पहले मैं आपको लिए कुछ कहने चाहते हूं कि मैं पांच-छे महिने से अपनी वीडियो नहीं बना पा रही थी तो उसके लिए मैं सो है 2.5 mm का क्रोश लिया है देखिए शायद आपको ना दिख रहा हो तो शुरू करते हैं उस डिजाइन को यह देखिए इस तरीके से हम इसे स्लेप नौट लगाएंगे इसको टाइप कर देंगे चेन मनाएंगे 20 एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा अंदरा सोला सत्रा अठारा उनिस और यह 20 वीस हमने चेन मना इसकी बाध हम 4 चेन को स्किप करके पांच वे में हम डबल क्रोशा बनाएंगे एक दो तीन चार को स्किप करने के बाद पांच वे में हम डबल क्रोशा करेंगे इस तरीके से यह देखिए इस पट्टिकॉम ऐसे ही बनाएं इस रोव पर देखिए गईस यह रोव मेरी कम्प्लीट हो चुकिया यह मेरे 17 बैट है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सूल, सत्रा सत्रा बैठे हैं अब इनको हम के टागना है तीन चेन लेंगे इसको पलतेंगे और यह जो प्रार में डबल क्रोशे है इसको हम इसमें पब बनाएंगे एक, दो, तीन, और चार बार इसको हम पफ के टागना है इस तरीके से हम इसको पफ बनाएंगे एक चैन लेंगे और इसी के अंदर दुबारा इसमें पफ बनाएंगे एक, दो, तीन, चार यह देखें इस तरीके से फिर चैन लेंगे बारा एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा यह बारा नीचे हमें डबल क्रोशे कितने छोड़ना है इसके लिए एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरह और जो यह हमारे पास 14 है उसमें हमें इसे डबल क्रोशे पफ बनाना है जैसे हमने यहां पर पफ बनाया है इस तरीके से हमें यहां पफ बनाना है एक बार गुमाया दो बार तीन बार और यह चार बार इस तरीके से पफ को बनाने है यह देखें अब आगे फिर एक चैनल लेंगे फिर इसके अंदर ही हम पफ बनाएंगे एक बार दो बार तीन बार और यह चार इसको इस तरीके से हम पब बना रहाएं यह देखें आगे हम इसे देखें गाइस इसके बाद हम क्या करने के इसको हम इस तरीके से सिल्फ टिच कर देंगे तीन चैल लेंगे एक दो तीन तीन चैल लेने के बाद हम पब बनाएंगे इसके अंदर एक बार दो बार तीन बार और यह चार देखें इस तरीके से एक चैल लेंगे फिर इसके अंदर ही है पफ बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, इस तरीकेसे, फिर बारा चेन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पार, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बार, पफ बनाएंगे हम, एक, लग्ट, इस तरीके से, एक, लेलेंगे, दो, भार, एक, जार, लार, छे, साथ, जार, साथ, भार, वह हैं भी देखें फिर वह ही करना है इसके अन्दर हमें हुआ है और इसको अस्तरीके से चेन बनाएंगे और इसके अंदर पॉफ बनाएंगे कि यह तो ऐसे ही कटके हुझाना है जैसे हम आगे करते गए हैं वैसे ही इसको भी बनाने एक एन, एक, दो, तीन, बार, चार, अब बनाना है, चार, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, इस तरीके से हमें तीन बार करना है, ऐसे, एक, बार, दो, बार, तीन, बार, चार, इस तरीके से इसको, कि यह ऐसे जाएगी इधर का फेर करना है तो हम इसको फिर पल्टेंगे और इधर स्लिप इच कर देंगे फिर चैन लेंगे तीन की चैन लेके फिर पफ देंगे फिर डिजाइन आपको बताते हैं एक बार दो बार तीन बार चार बार अबर दो हम इंघạn करना आपके करना कंडा हैं एक डो कि चार फाठ शेग साथ चेन लेने के बाद देखें नीचे कितने हैं हमारी Asha double crochet उसको बीच में हमेज सातने डयटêu ऑफे एक दो 34 पांच 6 और यह साथ मिल्सांद स्व touch 2 फंदे को एसhus लेकर इसको इस से इस तरीके से देखिए इस तरीके से पब बनाएंगे हमें एक बार ले लिए हमने यह देखिए एक बार दो बार इसके अंदर लेना है देखिए एक बार ले लिए हम इसके अंदर यह देखिए इसके अंदर दूसरी बार भी इसी के अंदर पफ के अंदर लेना है इस तरीके से हमें चार देखिए इस तरीके से बनाएंगे कितली जैसे बनेगा यह अब हमें क्या करना एक चैन लेनी है इसको पल्ट देना है और जो यह हमारी चेन है इसके अंदर हम डिजाइन शुरू करेंगे देखिए यह जो चेन है इसके अंदर हमें इस तरीके से सिंगल क्रूशे लेने दूसरी चेन में तीन हो गए चार पांच छे और यह और यह साथ साथ हो गए हमारे अब क्या करना है एक को हम इस तरीके से ऐसे कर लेंगे दूसरे को इस तरीके से करेंगे एक एक फंदा हम घटा आते हुए जाए इस तरीके से एक चैन लेंगे अब जो हमारी जगह खाली है इसके अंदर हम इसको ऐसी क्रोशे डालके इधर से फिर ऐसी ही बनाना है एक बार दो बार थीन बार चार बार देखे आज बार और ये साथ हो गई देखे आए फिर हमें इसे ऐसी ही घटाना है इसको दो को एक साथ घटाना है दो को एक साथ घटाना है दो को एक साथ घटाना है इसको देखे फिर चैन लेंगे एक बार फिर वही रिपीड होगा देखे एक बार कि दो कि दो बार कि इन बार कि चार बार कि हमारे छे फंदे पूरे होने चींगे ये देखे पूरे छे होगा इसको एसे ही घटा देंगे एक को दूसरे को इसके साथ घटाएंगे तीसरे को इसके साथ घटाएंगे चोत्ते को इसके साथ पाच्वा च्टा और इस लाश्ट का ऐसे इस तरीके से अब एक बार और करेंगे इसको यह बार फिर ऐसे ही करना है इसको ऐसे लेना है ऐसे ऐसे इस तरीके से इसको फिर घटाना है कि देखिए इसको हम इस तरीके से करेंगे इस तरीके करने बाद हमें इसको ऐसे पल्टना है इसको हमें पल्टना है इसको पब बनाएंगे इदर इसके अंदर हम ऐसे पल्ट देंगे इस तरीके से फिर हम इसको ऐसे पब बनाएंगे कि एक बार दो बार तीन बार चार यह राइन ऐसे ही चलेंगे आप लेंगं एक चेल लेंगे फिर इसको पल्टेंग पुफ पनाएंगे एप शित तर्ड़ की से आ फिर एनदर रिप्तिच करेंगे फिर पफ बनाएंगे और एक बार दो बार तीन बार और चार फिर चेल लेंगे फिर इसके अंदर करेंगे एक बार दो बार तीन बार चार बार देखेंगे अब जैसे हमने नीचे ही है यहां पर जैसे हमने नीचे यह चेनों के लिए लिया था देखें एक दो तीन यह चेन ऐसे करी थी लाइन बनाई थी वैसे ही अब हम यहां पर बनाएंगे देखेंगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो तस क्यारह बार बारा चेन बनाने के बाद हम इसमें इसको ऐसे ही छोड़ देंगे और इसमें पफ बनाएंगे एक बार दो बार तीन बार चार बार और इसको ऐसे ही जोइन कर देंगे फिर चेन लेंगे फिर पफ बनाएंगे इसके अंदर एक बार दो बार तीन बार चार बार और यह लिए ऐसी इसको बनाते जाएंगे तो मैं अब यह दोनों चेन बना के आपको दिखाती हूँ देखेगा इस यह मैंने इस तरीके से बना लिया है साथ चेन मैंने यहां पर बना लिया है यह चीज मैंने ऐसे बनाते आई हूँ अब इसके जो मैंने यहाँ पर किया था वो ही सब मैं अब यहाँ पर करूँगी तो मैं आपको बताती हूँ कि मैं कैसे करूँगी यह देखे यह जो क्रोशे के यह जो ऊपर का हिस्सा है इसमें इसमें यह देखे इसके जो ऊपर का हिस्सा है उन्हों सबको ऐसे एक साथ ही निकालना है मेरेको पफ बनाने के लिए दिखें और दुबारा फिरी सी के अंदर लेके जाना है दो बार कर दिया और ये पीसरी बार कर दिया चार बार कर दिया इस तरीके से पफ बना दे इसका अब आगे एक चेन लेंगे इसको फल्टेंगे जैसे अब इसमें करना था वही काम है दुबारा इसमें करना है सीधी चेन करनी है कि यह बार ऐसे करना है इसको दो बार कि यह चार हो गए हमारे पांच पांच छे हो गए है और यह साथ हो गए है ठीक है साथ हो गए फिर वही करना है एक चेन लेनी है इस तरीके से दो को एक करना है इस तरीके से चेन लेंगे फिर इसके अंदर हम डालना है इस तरीके से करना है इस तरीके से फिर चेन लेनी है इस फिर दोनों को एक करना है इस दोनों को एक करना है इस तरीके से इस रहों को आप देखें अगया फिर चेन लेंगे साथ ही होने चाहिए हमारे पूरे यह साथ पूरे होते जाएंगे तो में पूरा होता जाएंगे एक बार दूरा हुआ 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 है कि इस तरह के से फिर चेन लेंगे फिर इसके अंदर ऐसी ही करेंगे इसको पुरा उस वही प्रोसेस करना है कि देखिए इस तरीके से इस तरीके से बन गया है अब इसको हम फिर दुबारा इस से दिखिए हैं यह हम इसको पवनने एक दो दो तीन चार देखिए एक चेन होगाई एक दो तीन चार फिर फटेंगे इसको स्लिप्टिच करेंगे इस से चेन लेंगे तीन चेनल लेने के बाद फिर इसको वैसे ही बनाते जाएं देखिए इस तरीके से हमारा तयार होगा देखिए कि आप इसको कितनी भी लंबी फट्टि बना सकते हैं इसको बालों के लिए भी आप बना सकते हैं हेर बेंड की तरह इसको बना सकते हैं आप इसको ऐसे ही इसे पूरा करते हुए जाते हैं आपको पूरा डिजाइन आपको ऐसे ही बनता जाएगा और यह बहुत ही सुन्दर लग रहा है बनने के बाद क्या करते हैं आप इसे किसी भी चीज में बना सकते हैं बहुत सुन्दर जाएगी यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए ज्यादा शेयर कीजिए और रादी रादी